अक्टूबर का मन्त स्टार्ट हो चुका है आप सभी लोग जानते हैं अक्टूबर स्टार्ट होते ही फेस्टिवल सीजन भी स्टार्ट हो जाता है अभी नवरात्री चल रहे हैं नवरात्री के बाद दशेरा और दशेरा के बाद दिपावली का फेस्टिवल स्टार्ट हो ज जिस पे Hyundai India आप लोगों को बहुत अच्छे अच्छे special offer और discount दे रहे हैं। अगर आप लोगों को जानकर ही पसांद आ दिये तो प्लीज वीडियो को like, share, चैनल को subscribe आप लोग ज़रूर कर लिजेगा। बात कर लेते हैं Hyundai Venue के बारे में, Hyundai Venue आप लोगों को तीन इंजन option के साथ में मिल जाती है, जिसमें सबसे पहला है 1.2 लीटर का पर पेट्रोल इंजन, ये power generate करता है 83 PS की, torque इसके अदर आप लोगों को 114 न्यूटन मिटर का, और mileage जो है आपको 17.5 पिलो मिटर पर लीटर का, बात कर लेते हैं दूसरा इंजन option, 1 लीटर का तर्बो चार्च पेट्रोल इंजन वेन्यू में आता है, जो power generate करता है 120 PS की, torque इसमें निकलता है 172 न्यूटन मिटर का, और जो mileage claim होता है, वो है 18.6 किलो मिटर पर लीटर अब बात कर लेते हैं 3rd इंजन option के बारे में, 1.5 ली 23.4 किलो मिटर पर लीटर का मिल जाएगा, आप सभी लोग जानते हैं कि compact SUV के अंदर वेन्यू को उतारा गया है Hyundai की तरफ से, ये एक बहुत ही शांदार city driving car है, इसके अंदर आप लोगों को driving बहुत अच्छा experience होगा, एक decent fuel efficiency मिलती है, साथ में comfortable ride जो है वेन्यू आप लोग Uber 2024 में जो discount मिल रहा है, वो मिल रहा है, 81,000 रुपे का approach, जोस्तों आप बात कर लेते हैं Hyundai की extra के बारे में, Hyundai extra में आप लोगों को 1.2 लीटर का 4 cylinder engine आप लोगों को मिल जाता है, जो कि आप लोगों को 82 BH की power और साथ में 114 Nm का torque निकल के देता है, mileage इसमें आप लोगों को 19.2 से 19.4 km per liter का मिल जाता है, ये depend करता है कि आपके पास model कौन सा है और transmission कौन सा है, अब बात कर लेते हैं आपका transmission options के बारे में, इसमें आप लोगों को 5-speed manual और साथ में AMT का भी option दिया गया है, अब बात कर लेते हैं extra CNG के version के बारे में, CNG version में आप लोगों को जो power निकल के आती है, वो है 68 BHP की और साथ में जो torque निकल के आता है, वो है 95 Nm का, CNG option के अंदर आप लोगों को जो fuel efficiency है, वो थोड़ा सा ज्यादा निकल के आएगी as compared to petrol option, अब बात कर लेते हैं Hyundai extra की price के बारे में, Hyundai extra आप लोगों को जो मिल जाता है, वो है 6.12 lakh से लेके 9.16 lakh के बीच मे इसमें जो आप लोगों को offer दिया जा रहा है अक्टूबर मत में, वो है 43,000 रुपीज का, अब बात कर लेते हैं Hyundai i20 की, Hyundai i20 1.2 liter कापा petrol engine के साथ में आप लोगों को मिल जाता है, इसमें आप लोगों को जो maximum power मिलती है, वो है 83 PS की, और साथ में आप लोगों को 115 Nm का torque मिल ज जाता है, फ्यूल टाइप आप लोगों को इसमें सिप पेट्रोल मिलता है, फ्यूल टैंक कैपसिटी की बात करें तो 37 liter का फ्यूल कैपसिटी आप लोगों को मिल जाती है, अब बात कर लेते हैं Hyundai की तरफ से आने वाली एक और हैच्पेक i10 Nios, i10 Nios आप लोगों को दो नीटन मीटर का टॉर्क, ये ट्रांस्मिशन आप लोगों को मिल जाती है, मैनूल और साथ में AMT के, इसके अंदर आप लोगों को जो मैलेज के लेम करते हैं कंपनी वो है 16 से 18 km पर लिटर, अब बात कर लेते हैं 1.2 लिटर कापा CNG एंजन के बारे में, इसके अंदर आप लोगों को स्लाइटली ज़्यादा मिल जागा, एस कंपेड टू पेट्रो लोशन, ग्रेंड आइटन नियोज अपने कॉंपक्ट साइस के लिए मार्किट में जानी जाती है, अगर आप लोगों को एक अच्छी सीटी ड्राइब, एक डिसेंट फ्यूल एफिशेंसी और एक के ओपर कंपनी आप लोगों को अक्टूबर मन्त में 58,000 रुपीज का हीज डिस्काउंट दे रही है, तो दोस्तों ये हमने बात करी हुंडे की तरफ सानने वाले इन चार गडियों के प्राइज और डिस्काउंट साथ में स्पैसिफिकेशन के बारे में, आप लोग अगर एक्स्ट्रा इन्फोर्मेशन लेना चाहते हैं, तो अपने नजदी की डिलर्शिप पे जाके और इन्फोर्मेशन ले सकते हैं, तो दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आईए, तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्रीब आप लोग जरूर के लिजेगा.